आज हम देखेंगे operating system. Operating system का मतलब होता है, अगर सिंपल वर्ड्स में बात करें, operating system को हम साथ में ओएस भी बोलते हैं। ये काम करता है mediator between the software and hardware के बीच। अब सॉफ्टवेयर क्या है? Software is something which we can't see and not touch, but hardware is something we can touch and see both. Software का एग्जांपल जैसे आप वो नहीं देख सकते, operating system नहीं देख सकते, operating system ही एक सॉफ्टवेयर होता है। माइक्रो प्रोसेसर नहीं देख सकते आप। और हार्डवेयर क्या देख सकते हैं आप, जैसे कीबोर्ड, कीबोर्ड आप देख भी सकते हैं और छू भी सकते हैं, तो इसलिए वो कैसा है, हार्डवेयर है। अब operating system की अगर बात करें तो वो एक आ, समझ लो मीडिएटर जैसा काम करता है सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के बीच में। अब देखिए, मानिए जैसे हमारा ये हार्डवेयर है, माना मैंने ये है कीबोर्ड, कीबोर्ड से हमने एंटर दिया हेलो। अब हेलो क्या करा, अब हम हम जैसे मानिए किसी एप्लीकेशन में काम कर रहे हैं जिसका नाम है एम एस वर्ड पे, हमने हेलो लिखा तो हेलो ये operating system ने यहाँ से लिया और किस एप्लीकेशन को दिया, इस एम एस वर्ड को दे दिया। और फिर जो हमने अपनी स्क्रीन पे देखा कि भाई हेलो हमारा टाइप हो गया है, वो हमने यहाँ पे देखा, मतलब जो एज अ यूज़र हमने देखा। फिर वहीं से हमने चलिए मानिए इसको इरेज करना चाहा तो हमने इरेज करा तो एप्लीकेशन में वो इरेज होने लगा, और किसकी हेल्प से हुआ, हार्डवेयर। तो ये चारों चीज़ें आपस में इंटररिलेटेड हैं, मतलब हम किसी एक में चेंज करेंगे तो सब ऑटोमेटिकली चेंज होंगे, यानी सब कैसे हैं, इंटररिलेटेड हैं, user, application, operating system, hardware. थोड़ा अच्छे से समझते हैं कि हार्डवेयर में, जैसे हम हार्डवेयर से हमने मानिए कोई भी इनपुट दिया तो वो operating system उसको समझ के उस एप्लीकेशन में जो उसके लायक होगी, जैसे मानिए हमें कुछ टेक्स्ट टाइप करना है, या तो हम उसको नोटपैड पे टाइप करेंगे या तो वर्ड पे टाइप करेंगे। अब जैसे मानिए हमको कोई प्रेजेंटेशन बनानी तो पावर पॉइंट पे बनेगी, तो उसके लिए हमें क्या चाहिए? पावर पॉइंट चाहिए। तो वो क्या है? एज अ एप्लीकेशन है। तो ये एप्लीकेशन कौन बताता है हमें? ओएस, यानी हमारा operating system. अब डेफिनेशन की बात करें तो operating system is a software component, जो कि हमें दिखता तो नहीं है। अब दिखता है कि आपके फ़ोन में एंड्रॉयड है कि विंडोज़ है, पता है लेकिन देखा नहीं है आपने। That is responsible for various computer resources, their management and sharing of data. अब operating system ही डिसाइड करता है कि हमें ये एप्लीकेशन ये गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड होगी। अब एंड्रॉयड है तो गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड होगी, एप्पल है या आईओएस है तो एप्पल स्टोर से डाउनलोड होगी। तो operating system ही सब हमारा मैनेजमेंट डिसाइड करता है कि कैलकुलेशन भी, चाहे वो कैलकुलेशन हो, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे छोटे से छोटा मैनेजमेंट हो, फ़ोन के जितने भी मैनेजमेंट होते हैं वो कौन डिसाइड करता है? हमारा operating system, चाहे वो memory मैनेजमेंट हो, चाहे वो इनपुट आउटपुट मैनेजमेंट हो। ठीक है, जैसे कुछ operating system के एग्जांपल क्या है, माइक्रोसॉफ्ट, विंडोज़, एंड्रॉयड, आईओएस और भी होते हैं, जावा, फोर्टन, कुछ भी होते हैं। फंक्शन होता है, जैसे कुछ फंक्शंस ऑफ ओएस यानी कि operating system. Processor management, पहला क्या होता है? प्रोसेसर। अब आपने सुना है भाई एट गीगा हर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। ऑक्टा कोर प्रोसेसर, प्रोसेसर का मतलब क्या होता है? प्रोसेसर का मतलब होता है कि हमने अपना कोई भी काम चालू करा तो जैसे प्रोसेसिंग होती है कि हमारा या तो your this is in processing, मतलब चल रहा है काम, तो बस वही। तो प्रोसेसर का मतलब क्या होता है, जितना ज़्यादा हमारा कोर होंगे प्रोसेसर में, यानी जितना ज़्यादा डिवाइडिंग हो उतना काम हमारा फास्ट होगा। जैसे बोलते हैं octa core will be fast as, और ज़्यादा फास्ट होगा किससे? क्वाड कोर से। तो बस वैसे ही अब टॉपिक पे वापस आते हैं। प्रोसेसर मैनेजमेंट का मतलब होता है to assign processor definite task which operation to perform. मतलब अब हमने प्रोसेसर मैनेजमेंट क्या होता है, operating system बताएगा कि प्रोसेसर को you do this work, अभी हमारे यूज़र को ये काम चाहिए तो प्रोसेसर मैनेजमेंट उसको पहले प्रोसेस करेगा। हम हमने उनसे कहा भाई पावर पॉइंट खोलो, वो कहेगा नहीं हम पहले वर्ड खोलेंगे, तो ये तो कोई बात नहीं होती ना। इसलिए ये जो प्रोसेसर का क्या होता है, पहले वो प्रोसेस करता है कि हमें क्या चाहिए, यूज़र हमसे क्या मांग रहा है, तो हम उस हिसाब से उसको प्रोसेस करते हैं। सेकंड क्या होता है, memory मैनेजमेंट। अब memory मैनेजमेंट है, अब हमने मानिए कोई डेटा लिखा, हम चाहते हैं कि वो हमेशा के लिए सेव हो, हम चाहते हैं वो सेव ना हो, हम अलग अलग memory उसको अलग अलग मान हम मानते हैं कि ये हमारी लोकल डिस्क सी में इस नाम के फोल्डर में स्टोर हो जाए, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें बताना पड़ेगा ना कि भाई डिस्क सी में इस नाम के फोल्डर पे स्टोर करो। तो हमारा operating system इंस्ट्रक्शन देगा। Operating system बेसिकली क्या होता है, इंस्ट्रक्शन होता है। जैसे हम काम करते हैं ना कि मम्मी ने बोल दिया कि हाँ ये करो, तो वो समझ लो operating system is the mother of the computer, तो वो जो भी बोला जाएगा वो करा जाएगा।
ठीक है, अब ऐसी, अब इसी में, इसी में आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक बार देख लिया प्रोसेसर मैनेजमेंट और memory मैनेजमेंट। अगला आता है फाइल मैनेजमेंट। अब फाइल मैनेजमेंट बस वही, to manage the storage of various files and to change their content and data. अब फाइल मैनेजमेंट का क्या करना है, हमें, हमने कोई ऐसी फाइल बनाई, हमें फाइल मैनेजमेंट करना है कि वो फाइल है, जैसे हमने प्रीवियस एग्जांपल लिया था कि हम स्टोरेज को लेके बात करें तो वैसे ही फाइल की मैनेजमेंट हम चाहते हैं कि हम, हमने एक फ़ाइल ए नाम की बनाई जो कि हमने आज सेव करी। अब हम चाहते हैं कल हम उस फाइल को वापस खोल के उसमें हम कुछ चेंजेस करें, तो वो प्रोसेस किसकी वजह से पॉसिबल होता है, फाइल मैनेजमेंट। मतलब वो फाइल की चेंजेस को, उनको डिलीशन या अपडेशन को पॉसिबल कराता है, तो वो किसकी वजह से होता है, हमारे ओएस यानी कि operating system की मदद से होता है। ठीक है, अब जैसे ही बात करी थी कि जैसे सब कुछ मैनेजमेंट कर रहा है तो वैसे ही इनपुट आउटपुट मैनेजमेंट करेगा, कब किससे क्या लेना है। अब जैसे मानो उसने बोला कि हमने कहा कि हमें ये प्रिंट चाहिए, हमने एक, हमने एक आर्टिकल लिखा कोरोना के ऊपर और हमें उसका प्रिंट चाहिए, हमने उसको वर्ड पे लिखा, हमने वर्ड से प्रिंट की रिक्वेस्ट करी, तो operating system क्या करेगा, वर्ड से लेके उसको प्रिंट, उसको प्रिंट करने के लिए भेज देगा, तब वो हमें प्रिंट मिल जाएगा। तो भाई हमने इनपुट दिया कि हमें प्रिंट चाहिए, उसने आउटपुट में हमको प्रिंटेबल फॉर्म दे दिया। तो यही होता है कि इनपुट आउटपुट को मैनेज करता है, to manage and coordinate the working of input and output device. Input devices जैसे माना कीबोर्ड, अभी आगे इसको स्टडी करा जाएगा, जैसे कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, इससे इनपुट देते हैं। आउटपुट डिवाइसेस क्या हो गए, जैसे कि हमारे प्रिंटर हो गए। इनपुट डिवाइसेस को हम शॉर्ट में आई, आई डिवाइसेस और इसको क्या लिखते हैं, ओ डिवाइसेस। प्रिंटर हो गया और प्लॉटर हो गया, ये सब क्या हैं, आउटपुट डिवाइसेस होते हैं। ठीक है, अब एक छोटा सा रिवीजन करते हैं कि सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर में होता क्या है। जो भी चीज़ हम टच और देख सके वो क्या, ना देख सके वो क्या होता है, सॉफ्टवेयर। जो ना देख सके और छू ना सके वो होता है सॉफ्टवेयर, और जो देख सकें और छू सकें वो क्या होता है, हार्डवेयर होता है। सॉफ्टवेयर भी किसी पर्टिकुलर काम के लिए बनाया जाता है कि हाँ ये सॉफ्टवेयर बनाया गया है कि ये क्या कर रहा है, दो नंबरों को ऐड कर रहा है, या हमने माना कि ये क्या कर रहा है, ये एक सॉफ्टवेयर बनाया गया है कि ये फिर समझिए फेसबुक का सॉफ्टवेयर, तो फेसबुक का सॉफ्टवेयर क्या है, ये रिक्वेस्ट लेना, सेंड करना, चैटिंग करना, तो ये सॉफ्टवेयर होता है। वैसे ही हार्डवेयर, हार्डवेयर तो हमें पता ही क्या होता है, कीबोर्ड, माउस, ये सब क्या है हमारे हार्डवेयर होते हैं। ठीक है, अब अग-, अब अगला क्वेश्चन पे बात करेंगे हम मेमोरीज़ के ऊपर कि types of memory, memory hierarchical chart, इसको हम अभी कंटिन्यू करेंगे। हम्म, तो अक्सर एक में क्वेश्चन आता है कि draw the memory hierarchical chart, तो उसमें हमें ये चार्ट बनाना होता है, ये हमारे टू मार्क्स को कवर करता है, जिसमें से सबसे नीचे सेकेंडरी memory, फिर मेन memory, फिर कैश memory, फिर सीपीयू रजिस्टर्स। जो memory जितनी नीचे होगी वो उतना ही धीमे काम करेगी, उतनी ही सस्ती होगी और उतनी ही बड़ी साइज़ में होगी। यहाँ लार्ज में मतलब होता है कि उसकी स्टोरेज कैपेसिटी की बात करेंगे कितना। जैसे आपने देखा है फ़ोन में बोलते हैं कि सपोज़ आपके फ़ोन में चार जी बी रैम है और चौंसठ जी बी रोम है, तो this ROM is called secondary memory और ये होती है प्राइमरी memory. अब आपने देखा कि रोम कितनी बड़ी है एज़ कंपेयर टू रैम, मतलब सेकेंडरी memory कितनी बड़ी है as compare to primary memory. तो वैसे ही सेकेंडरी memory, सेकेंडरी memory हमारी बड़ी होती है और सस्ती होती है। मतलब हम अगर चाहें तो एक टी बी, दो टी बी जितने की भी होती है तो वो इन सब के कंपैरिजन में सस्ती होती है। हम अकेले की बात नहीं करते, हम हमेशा जब भी चीज़ों को बताते हैं कि सस्ता है महंगा है तो किसी के कंपैरिजन में बात करें, इन तीनों के कंपैरिजन में सस्ती होती है। फिर आती है मेन memory. मेन memory होती है जो कि हमारी रैम होती है, मतलब मेन memory जिस पे हम काम करते हैं। मतलब जब भी हमारा कंप्यूटर ऑन रहता है तो हमेशा अपनी मेन memory में काम करते हैं। सेकेंडरी memory में हम अपना डेटा को स्टोर करते हैं, उस पर कुछ भी लिखते नहीं है, सिर्फ उस पर स्टोरिंग करते हैं, सिर्फ उस पर रीड करते हैं। लेकिन मेन memory में जितना भी हम काम करते हैं, कंप्यूटर पर टाइपिंग हो गया, कोड की टाइपिंग हो गया, वो सब मेन memory में करते हैं, इसलिए वो बहुत इंपॉर्टेंट memory है। फिर जो उसके ऊपर memory है, मतलब ये एज कम, इससे क्या होगी, छोट, इससे क्या होगी, इससे फास्ट होगी, इससे छोटी होगी। जैसे फास्ट मतलब इससे फास्ट काम करेगी, जितनी जैसे बोलते हैं ना जितनी ज़्यादा रैम उतना ज़्यादा फ़ोन आपका बढ़िया काम करेगा, उतना ज़्यादा लैपटॉप बढ़िया काम करेगा। तो वैसे ही जितना ज़्यादा मेन memory होगा उतना ज़्यादा ही वो फास्ट काम करेगा। और देखा कि कहाँ ये सिक्सटी फोर है और कहाँ ये फोर है, तो ये साइज़ में भी कैसी होती है, स्मॉल होती है और एक्सपेंसिव भी आती है। मतलब जितना ज़्यादा जी बी रैम का हम फ़ोन या लैपटॉप लेते हैं तो वो किसका कॉस्ट बढ़ जाता है कि नहीं बढ़ जाता है, वैसे ही कॉस्ट बढ़ जाता है, इसलिए क्या होती है, एक्सपेंसिव भी होती है। अब फिर आता है कैश memory. कैश memory ज़्यादा डिटेल में नहीं है हमारे टॉपिक में, बस इतना होता है कि कैश memory इन दोनों से काफ़ी फास्ट होती है और काफ़ी एक्सपेंसिव होती है। हर लैपटॉप में कैश memory, हर फ़ोन में अपनी एक कैश memory होती है। तो जितनी ज़्यादा कैश memory होगी उतना ज़्यादा लैपटॉप क्या होगा, फास्ट होगा। तो फिर वैसे ही सीपीयू रजिस्टर, ये दो मेमोरीज हमारे सिलेबस में हमको नहीं पढ़नी है, लेकिन ये दो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, तो इनको बस ऐसे जान लो। कैश memory क्या होता है, कैश memory होता है fast, cache memory is faster than main memory and secondary memory, it is also smaller than both of them और एक्सपेंसिव भी होती है। सेम सीपीयू रजिस्टर होती है। आपको बस पूरा ये चार्ट बनाना चाहिए और आपको पूरे पूरे टू मार्क्स मिल जाएंगे, जो कि ऐसे होता है। और ये लिखना ज़रूर मत, ये लिखना मत भूलिएगा, स्लो, चीप, लार्ज और fast, small, expensive. CPU register सबसे फास्ट memory है, मतलब if someone ask fastest memory कौन सी है, फास्टेस्ट memory है हमारी सीपीयू रजिस्टर्स।
अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे डेफिनेशन देख लेते हैं क्या होता है सेकेंडरी memory. सेकेंडरी memory क्या होता है? सेकेंडरी memory हमने बोला सिर्फ बेसिक स्टोरिंग, स्टोरिंग के लिए होती है, उस पर हम लोग लिख नहीं सकते हैं या कुछ रीड नहीं कर सकते। In several programs data we need to use to store data for further use, so we can use secondary memory. Data को स्टोर करने के लिए या वापस लाने के लिए, जैसे मानो हमने यहाँ पे आज एक प्रोग्राम बनाया या हमने यही सब नोट्स नोट करे, हम चाहते हैं हम इसको कल दूसरे फ़ोन में या दूसरी जगह देखें तो हम उसको या पेन ड्राइव में डाल लेंगे, हार्ड डिस्क में डाल लेंगे या सीडी में डाल लेंगे। तो बस वही एग्जांपल होता है किसका, सेकेंडरी memory के। सेकेंडरी memory यही है जो डेटा यूज़ करता है सो भी सेकेंडरी memory के लिए, ठीक है। मेन memory, फिर अगली चीज़ क्या आती है, मेन memory. जैसे मेन है तो क्या है, हम किसकी बात कर रहे थे, मेन memory की बात कर रहे थे। मेन memory जैसे एज अ नेम से इसकी वो मेन है, यानी प्राइम मेन यानी प्राइमरी memory, जैसे यहाँ बना हुआ है, इसको हम बोलेंगे क्या, और इसको हम प्राइमरी memory भी बोल सकते हैं। कौन सी memory, प्राइमरी memory भी बोल सकते हैं। तो मेन memory क्या होती है, the memory which is small memory. जैसे हमने देखा मेन memory स्मॉल थी, देखिए यहाँ से पता चल रहा है मेन memory स्मॉल थी। Main memory small and stores data only while working on it and while working on it और take data while working on it. मतलब हम दोबारा पढ़ते हैं, the memory which is small and computer stores data in which while working on it और take data while working on it is called main memory. मतलब काम करते वक्त उससे डेटा ले भी सकता है और दे भी सकता है। तो ऐसी memory को हम क्या बोलेंगे, मेन memory बोलेंगे। मेन memory दो टाइप की होती हैं, पहली होती है रैम, दूसरी होती है रोम। रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस memory और रोम क्या होता है, रीड ओनली memory. रैम क्या होता है, रैंडम एक्सेस memory, और दूसरी क्या होती है, रोम, रीड ओनली memory. अब थोड़ा सा रैम को जानते हैं कि what is RAM. RAM stands for random access memory. क्या, रैंडम एक्सेस memory. रैम का नेचर क्या होता है, RAM is volatile nature. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म लिखी, वोलाटाइल। वोलाटाइल का मतलब क्या होता है, जब तक हमारा मतलब जब तक वोलाटाइल, वोलाटाइल का मतलब होता है जब तक हमारा कंप्यूटर सिस्टम में पावर ऑन रहेगी। जैसे मानिए हमारा फ़ोन ऑन रहेगा तब तक ही हम उस पर लिख पाएंगे, तब तक हम उस पर मैसेज टाइप करेंगे। एक बार फ़ोन हमारा स्विच ऑफ हो जाता है उसमें मैसेज टाइप कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे ना। इसीलिए रैम का काम यही होता है कि जब, इसीलिए वो किस नेचर की होती है, वोलाटाइल नेचर की होती है। जब तक हम उसमें पावर दी तब तक ही हम उसको क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, उसमें डेटा लिख सकते हैं और राइट कर सकते हैं। इसी को हम बोलते हैं रीड एंड राइट memory. मैंने बताया था कि जो हमारी सेकेंडरी memory होती है उसमें हम सिर्फ पढ़ सकते हैं, इसलिए हम उसको रीड ओनली memory बोलते हैं, ना कि राइट। और इसको हम क्या बोलते हैं, रीड एंड राइट memory. अब जैसे कि जाना कि वोलाटाइल नेचर की होती है, मतलब पावर ऑन रहती है, हम मैसेज टाइप कर रहे हैं, हमारा फ़ोन ऑन है, हमने मैसेज टाइप करा, चला गया। अगर फ़ोन स्विच ऑफ हो जाएगा तो मैसेज टाइप नहीं कर पाएंगे। तो वो क्या होता है हमारी, इसीलिए इसको भी हम एक नाम और देते हैं, वो होता है टेम्पररी memory. टेम्पररी memory भी बोलते हैं कि जब तक हमारे हमेशा डेटा थोड़ी ना रहता है, तभी तक रहता है जब तक पावर ऑन रहती है, इसलिए क्या बोलेंगे, टेम्पररी memory बोलेंगे, ठीक है।
अब अगली चीज़ आती है रोम। रोम का मतलब क्या होता है? रीड ओनली memory. जैसे एज अ नेम सेज कि रीड से पढ़ो, memory को पढ़ो, कुछ लिखो लिखो नहीं उसमें। It allows to read and not to write, सिर्फ हमें पढ़ने की देता है। हम जब कोई डेटा स्टोर कर देते हैं, जैसे मानो हमने कोई मैसेज या हमने कोई व्हाट्सएप कर दिया, हमने किसी को मैसेज कर दिया, वो फिर हम उसको सिर्फ रीड कर सकते हैं, उसको वापस से उसको नहीं लिख सकते ना, कि हम उसी मैसेज को वापस इरेज करके लिख दें, ऐसा नहीं होता है पॉसिबल। तो ये किसमें होता है? रोम में होता है। और रोम किस फॉर्म में होती है? एक ब्लैंक चिप के फॉर्म में होती है। चिप क्या होता है? चिप अभी आप इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ेंगे, आईसी। चिप क्या होती है? आईसी से फॉर्म में होती है, मतलब ऐसे ऐसे रहती है कि छोटी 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 क्या होती है, ब्लैंक चिप होती है और उस पर प्रोग्राम करा जाता है, ठीक है। अब रोम जो होती है वो तीन तरीके की होती है, एक होती है पी रोम, ई पी रोम और डबल ई पी रोम। इन तीनों में R O M, R O M, R O M common है और इसका मतलब वही है, क्या है? रीड ओनली memory, सिर्फ memory को पढ़ो, उस पर लिखो नहीं। बट ये जो ये memory आई हैं इनसे हम उस पर लिख भी सकते हैं, मतलब डेटा को चेंज भी कर सकते हैं। ये दो नई memory इवॉल्व होके या निकल के आई थी। जो पहली थी पी रोम, पी रोम का मतलब होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली memory. इसकी खासियत ये है कि ये सिर्फ एक ही बार प्रोग्राम, मतलब इस पर डेटा अगर एक बार लिख गया तो लिख गया, उसके बाद हम दोबारा उसको इरेज करके दूसरा डेटा नहीं लिख सकते हैं। ये कौन सी होती है? पी रोम होती है। अगली क्या होती है? E P ROM. E P ROM का फुल फॉर्म क्या होता है? Erasable programmable read only memory. अब जैसा जैसे कि इरेजेबल बोल रहे हैं, मतलब डेटा इसमें इरेज हो सकता है और दोबारा भी इसको हम प्रोग्राम करके नया डेटा लिख सकते हैं। It can be reused, the data written on it can be erased using ultraviolet rays. मतलब जो डेटा उस पर लिखा हम उसको कैसे इरेज कर सकते हैं? अल्ट्रावायलेट रेज की हेल्प से इरेज कर सकते हैं। किसमें? E P ROM. E P ROM का प्रॉब्लम क्या होता है? Erasable programmable read only memory. तो क्या होता है erasable programmable read only memory में? ई पी रोम में कि हम उसका डेटा इरेज कर सकते हैं, किसकी हेल्प से? अल्ट्रावायलेट रेज की हेल्प से, और उसको दोबारा उसमें लिख सकते हैं। तीसरी क्या है? Double E P ROM. Double E P ROM का फुल फॉर्म क्या होता है? Electrically erasable programmable read only memory. मतलब अब जैसे इतना तो कॉमन था इरेजेबल प्रोग्रामेबल रीड, फिर ये इलेक्ट्रिकली नहीं आ गया। इलेक्ट्रिकली जो नया आया उसका रीज़न यहाँ आया होता है, the data on it can be erase using electrical pulses. अब हम इसमें, इसमें भी डेटा इरेज होता है, इसमें भी इरेज हो जाता है। इसमें किसकी, किसकी हेल्प से होता है? अल्ट्रावायलेट रेज की हेल्प से होता है। इसमें किसकी हेल्प से होता है? इलेक्ट्रिकल पल्सेस की। इलेक्ट्रिकल पल्सेस क्या होता है? वोल्टेजेस की बात करते हैं हम यहाँ पे, किसकी? वोल्टेजेस। जैसे मानो कि हमने कोई एक प्रोग्रामेबल रोम है, उसमें हमने पाँच वोल्ट का वोल्टेज दे दिया तो वो पूरी ब्लैंक हो गई। कैसी हो गई? ब्लैंक हो गई। सात वोल्ट का दिया तो और ब्लैंक हो गई, और क्लियर ऐसे वोल्टेज दे दे के इलेक्ट्रिकल पल्सेस दे दे के हम उसको क्या करते हैं, इरेज कर देते हैं। तो तीन तरीके की रोम पढ़ी, क्या था, P ROM, E P ROM, double E P ROM. P ROM क्या था, प्रोग्रामेबल रीड ओनली memory, जिसको हम सिर्फ एक बार प्रोग्राम कर सकते हैं, सिर्फ एक बार लिख सकते हैं। दूसरी क्या थी, ई पी रोम थी, it stands for erasable programmable read only memory, मतलब हम उसको रीयूज़ कर सकते हैं, डेटा उस पर रीयूज़ करा जा सकता है, किसकी हेल्प से इरेज करके, अल्ट्रावायलेट रेस। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अल्ट्रावायलेट रेस की हेल्प से इसमें इरेज होता है। और डबल ई पी रोम क्या होता है, electrically erasable programmable read only memory, the data on which can be erased using electrical pulses, can be erased using electrical pulses. Electrical pulses की बात करें क्या, वोल्टेजेस की हेल्प से इरेज हो जाता है। क्या इसमें, E double E P ROM में, full form electrically erasable programmable read only memory.